हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Evans Pritchard the Nuer. Evans Pritchard एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे जिनको हम sociology में भी स्टडी करते हैं और उन्होंने नूर ट्राइब्स के ऊपर किस तरीके का काम किया था, आज के क्लास में ये हम डिटेल में देखेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि आज के क्लास में हम कौन सी कौन सी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। हम पहले देखेंगे कि Evans Pritchard कौन है और इन्होंने मेनली कौन सी कौन सी फील्ड में, कौन सी कौन सी जगह पर उन्होंने अपना फील्ड वर्क किया था, यानी कि एथनोग्राफिक स्टडी किया था। फिर देखेंगे उन्होंने रिलीजन के रिलेटेड कौन सी वो Books है जो हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। फिर देखेंगे the concept of Cuong, यानी कि Nuer सोसाइटी में कुंग का क्या मीनिंग है और वो क्यों इम्पोर्टेंट है। फिर Nuer religion में स्पिरिट का क्या पार्ट रहा है। फिर सोल और ghost, concept of sin, concept of sacrifice, फिर आखिर में देखेंगे प्रीस्ट्स एंड प्रॉफिट्स। ये सारे जो कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर मैंने बहुत सारे नोट्स तैयार की है इनके रिगार्डिंग। आप लोगों को शायद चीज़ें थोड़ा लेंदी लगे, लेकिन ये जो चीज़ें हैं आप लोगों को जानना होता है, क्योंकि एग्ज़ाम में कोई भी चीज़ से अगर आपको सिर्फ नूर का सोल एंड घोस्ट का कॉन्सेप्ट बताने के लिए बोले या फिर प्रीस्ट और प्रोफेट्स के बारे में बताने के लिए बोले, इस तरीके से अलग-अलग क्वेश्चंस आते हैं। इसलिए मैंने थोड़ा सोच विचार करके नोट्स को थोड़ा लेंदी किया है, इसलिए आप लोगों को एग्ज़ाम में ये बहुत हेल्प करेगा। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट्स है, आप लोग प्लेलिस्ट से स्टडी कर सकते हैं, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। पहले हम देखते हैं कि Evans Pritchard कौन है। Evans Pritchard एक ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट है जो बहुत ही एक इन्फ्लुएंशियल है। हम कह सकते हैं कि मोस्ट इन्फ्लुएंशियल ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट है Evans Pritchard. इनके जो वर्क्स है, इन वर्क्स को रेफरेंस मानते हुए ही बहुत सारे लोगों ने भी स्टडी किया है और इनके जो काम था, इनका जो फील्ड वर्क था, इसको बहुत सारे लोगों ने बाद में डिटेल में स्टडी किया था। इन्होंने जो अपना एथनोग्राफिक स्टडीज है यानी कि फील्ड वर्क है, उन्होंने मेनली दो ट्राइब्स में किया था। इसके अलावा भी उन्होंने किया था, लेकिन हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो है दो ट्राइब्स, एक है आजांदे और दूसरा है नूर। ये दोनों ही ट्राइब्स सूडान में है। और सूडान कहाँ है? सूडान एक नॉर्थ अफ्रीका में एक कंट्री है, वहाँ पर ही ये दोनों ट्राइब्स पाए जाते हैं। वहाँ पर ही उन्होंने इनके ऊपर काम किया था, अपना फील्ड वर्क किया था।
यहाँ पर आप एक इमेज देख सकते हैं, यहाँ पर Evans Pritchard कुछ ट्राइब्स के लोगों के साथ यहाँ पर बैठे हुए हैं और उन्होंने Evans Pritchard ने कौन सी कौन सी वो इम्पोर्टेंट बुक है जिनको लिखा था हमारे रिलीजियन के स्टडी के अकॉर्डिंग। उन्होंने witchcraft, oracles and magic among the Azandes 1937 में लिखा था, The Nuer लिखा था 1940 में और Nuer religion लिखा था 1956 में। इसके अलावा भी उनका बहुत सारे बुक्स है जो सूडान के लोगों के ऊपर, आजानदेश के ऊपर, नूर के ऊपर है, अलग-अलग कैटेगरी में है। यहाँ पर हमारे लिए मेन है ये तीन। अगर हमारे लिए एग्जाम में Evans Pritchard का कोई क्वेश्चन आया तो आप लोग ज़रूर ये तीन बुक्स का नाम मेंशन कीजिएगा, आपको थोड़ा मार्क ज़्यादा मिलेगा। अब देखते हैं जो नूर है इनका रिलीजियन का कॉन्सेप्ट बेसिकली होता क्या है। ये जो नूर है ये पाए जाते हैं सूडान में और ये लोग अपने आप को कहते हैं नात। ये लोग लंबे होते हैं, लॉन्ग लिव्ड होते हैं और नेरो हेडेड होते हैं। इनका जो रिलीजियन है Evans Pritchard ने क्यों स्टडी किया था? बहुत सारे ट्राइब्स है हमारे वर्ल्ड में, लेकिन सारे ट्राइब से थोड़ा हटके है ये नूर। इनका जो रिलीजियन का सिस्टम है बाकी ट्राइबल सोसाइटी के जैसा नहीं है। हम नॉर्मली जब भी कोई ट्राइबल सोसाइटी स्टडी करते हैं तब देखते हैं कि वो लोग मेनली टोटेमिज्म फॉलो करते हैं, यानी कि वो लोग कोई ना कोई चीज़ को पूजते हैं। वो लोग किसी पेड़ पौधे इस तरीके का चीज़ों को पूजते हैं और उनमें ग्रुप्स होते हैं। लेकिन ये जो नूर है उन ट्राइबल्स में थोड़ा अलग है। इनका जो रिलीजन है ये मेनली स्पिरिट के ऊपर बेस है। ये लोग किस तरीके का रिलीजन मानते हैं, किस चीज़ को बड़ा मानते हैं, इनके पास एयर, वाटर, ये सारे चीज़ों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। हम देखेंगे आज के क्लास में धीरे-धीरे कि इन्होंने कौन सी चीज़ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं ये नूर। आज का क्लास बेसिकली हमारा नूर के ऊपर ही है और इन नूर को Evans Pritchard ने किस तरीके से डिस्क्राइब किया है इसके ऊपर ही है। नूर जो है उनके भगवान को कहते हैं कोत। कोत यानी कि स्पिरिट, कोई भी ऐसा स्पिरिट जो उनको हेल्प करता है जीने के लिए। ये कोत मेनली क्या रिप्रेजेंट करता है? ये एक इंटेंजिबल क्वालिटी ऑफ एयर है, यानी कि ये एक हवा है। वो लोग हवा को पूजते हैं, यानी कि ऐसा चीज़ जो वो देख नहीं सकते, ऐसा चीज़ जिनको वो छू नहीं सकते, उनके हिसाब से वही उनका भगवान है और वो उसी स्पिरिट को पूजते हैं। उनके हिसाब से एयर, विंड, ये सारे चीज़ें इनविजिबल है, लेकिन उसमें भी एक स्पिरिट बसता है जो उनका भगवान होता है।
ये नूर जो है ये हेवनली थिंग्स को बहुत ज़्यादा कंपेयर करते हैं, एक चीज़ को दूसरे चीज़ से ज़्यादातर कंपेयर करते हैं। वो लोग सोचते हैं कि जो भी आर्थली पर्सन है, ह्यूमन बीइंग जो है वो नॉर्मली आर्थली पर्सन है, यानी कि वो लोग ह्यूमंस अर्थ से ही बिलोंग करते हैं, वो लोग और किसी जगह से बिलोंग नहीं कर सकते। उनके हिसाब से घोस्ट भी होते हैं, लेकिन वो लोग घोस्ट को कभी भी स्काई के चीज़ या फिर हेवनली बॉडीज़ के साथ तुलना नहीं करते हैं। उनके हिसाब से घोस्ट कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो स्काई से आकर उनके ऊपर काम करेगा या फिर स्काई से आता है। उनके हिसाब से घोस्ट भी अर्थ में ही पाए जाते हैं। सिर्फ जो भगवान है यानी कि गॉड है वो ही स्काई में रहता रह सकता है, यानी कि आकाश में सिर्फ भगवान ही रह सकता है। बाकी जो घोस्ट या फिर ह्यूमन होते हैं वो सारे हमारे अर्थ में ही पाए जाते हैं, यानी कि धरती पर ही ये सारे चीज़ें पाई जाती हैं, सिर्फ भगवान ही आकाश में रह सकते हैं। उनका मानना है, नूर्स का मानना है कि गॉड ही उनका क्रिएटर है और सारी चीज़ों का मूवमेंट का हकदार भी भगवान ही है। आर्थली जो भी चीज़ें होती है, जो भी मूवमेंट होता है या फिर कोई भी क्रिएशन होता है, ये सारे चीज़ें भगवान ही करता है। वो लोग भगवान को पिता मानते हैं। उन्होंने दो रेस्पेक्ट से इसको भगवान मानते हैं कि जो भगवान है वो ही उसका पिता है। क्यों मानते हैं? उन्होंने कहा है कि भगवान ही उनका क्रिएटर है और भगवान ही उनका प्रोटेक्टर है। ये दो चीज़ों के हिसाब से वो उनका पिता होते हैं। अब देखते हैं Concept of Cuong. कोंग जो है इसका मीनिंग होता है अपराइट या फिर फार्मली एस्टेब्लिश्ड। ये प्रिचार्ड का, Evans Pritchard ने कहा है कि ये जो कुंग है इस ये कॉन्सेप्ट दो चीज़ों के वजह से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पहला जो वजह है, it relates directly to man's behaviour towards God, यानी कि ये जो चीज़ है, ये जो कुंग है, ये डायरेक्टली रिलेट करता है मेंस बिहेवियर को भगवान के प्रति, कि भगवान या फिर कोई भी स्पिरिचुअल बीइंग को, गॉड्स, गोस्ट्स, ये सारी चीज़ों को किस तरीके से देखता है, किस तरीके से लोग डायरेक्टली उसके ऊपर बिहेव करते हैं। और सेकेंडली जो है, it relates to God in a more indirect way. ये इनडायरेक्ट वे में भी गॉड को देखता है, यानी कि उनको, वो लोग गॉड को देखते हैं कि इनडायरेक्टली देखते हैं कि वही उनका फाउंडर है, वही उनका मॉरल गार्जियन है। मतलब जो भी चीज़ें तय करेंगे उनकी ज़िंदगी का, वो सारे चीज़ें भगवान ही करेंगे, भगवान के हाथ में ही सब कुछ है।
नूर का मानना है, नूर जो पीपल है उनका मानना है कि भगवान अगर हमसे कोई भी गलती हो जाए तो भगवान हमको माफ़ कर सकते हैं, लेकिन जब भी कोई मिसफॉर्चून होता है, यानी कि कोई भी एक ख़राब चीज़ हो सकती है, जैसे अर्थक्वेक या फिर फ्लड आ जाना या फिर तूफान आ जाना, ये सारे चीज़ें किस वजह से होती है? उनका मानना है कि ये सारे चीज़ें होती है एंगर ऑफ स्पिरिट की, यानी कि भगवान का क्रोध के कारण ही ये सारे चीज़ें होती है। जब भी भगवान उनसे नाराज़ होते हैं तभी ये सारे चीज़ें उनको देते हैं, भगवान की नाराज़गी की वजह से ही ये सारे चीज़ें होती है। ये नूर्स जो है वो लोग प्रेयर्स करते हैं, पब्लिक में करते हैं और फॉर्मल ओकेशंस में भी करते हैं। उन, उनमें सेक्रीफाइस का कॉन्सेप्ट है। एनिमल सेक्रीफाइस नॉर्मली हर ट्राइब्स में होता है, इनमें भी एनिमल सेक्रीफाइस का कॉन्सेप्ट है। वो लोग जब भी प्रेयर करते हैं वो लोग एक कॉमन फ्रेज यूज़ करते हैं। वो कॉमन, कॉमन फ्रेज है आकोनियो को। इसका मीनिंग है let us be at peace. वो लोग चाहते हैं, भगवान से मांगते हैं कि वो लोग शांति से रहे। ये लोग प्रेयर में मेनली उनका सेंस क्या होता है, जनरल सेंस क्या होता है प्रेयर का, वो लोग चाहते हैं गॉड जो है, भगवान जो है, वो उनको प्रोटेक्ट करे, उनको हर चीज़ से, जो भी चीज़ उनके लिए हार्मफुल है उनसे बचाए। वो लोग व-, भगवान के ही बच्चे हैं और उनको बचाना भी भगवान का ही हक है और भगवान ही उनको बचाएगा। ये सारे चीज़ें वो लोग मेनली प्रेयर में यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जो नूर्स है वो लोग अपना, अपने लिए ज़िंदगी चाहते हैं, लेकिन वो लोग ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रगल हो, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो, बहुत सारा ट्रबल हो। वो लोग एक ऐसा जा-, ज़िंदगी चाहते हैं जहाँ पर नॉर्मली एक अच्छी ज़िंदगी होनी चाहिए, वो लोग फ्रीली जी सके, वो लोग ट्रबल फ्री जी सके और उनमें किसी तरीके का सफरिंग ना हो। इसलिए वो लोग ज़्यादातर भगवान के ऊपर भरोसा करते हैं और भगवान को ज़्यादा मानते हैं। अब देखते हैं नोशन ऑफ स्पिरिट। उन्होंने जो नूर्स है वो लोग स्पिरिट को बहुत ज़्यादा मानते हैं। उनके हिसाब से स्पिरिट ही उनका लाइफ, लाइफ में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वो लोग कहते हैं कि नूर जो है वो लोग मानते हैं कि स्पिरिट दो तरीके का होता है, एक है कुथ नाहियल और दूसरा है कुथ पीनी। कुथ नाहियल वो सारे स्पिरिट्स है जो ऊपर है, मतलब हमारे ऊपर है, आकाश में है, वायु में है, ये सारे चीज़ों में जो होगा वो होगा स्पिरिट ऑफ एबव, इसको कहा जाएगा कुथ नाहियल। और कुथ पीनी जो है वो है स्पिरिट्स ऑफ द बिलो, यानी कि हमारी धरती में जो सारे स्पिरिट्स रहेंगे उसको कहा जाएगा कुथ पीनी।
ये स्पिरिट्स भगवान की हो सकते हैं और घोस्ट भी हो सकते हैं। उनके हिसाब से, नूर्स के हिसाब से जो स्पिरिट एयर में रहता है वो ही सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है, यानी कि एयर में जो स्पिरिट होगा वही सबसे ज़्यादा पावरफुल होगा। बाकी सारे जो अर्थ में रहेंगे वो उतना पावरफुल नहीं है। अब देखते हैं कि Role of Medicine, जो नूर है उनमें मेडिसिन का क्या रोल होता है, वो लोग मेडिसिन को किस नज़रिए से देखते हैं। नूर सोसाइटी में जो मेडिसिन का कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही मिनिमम है। वो लोग मेडिसिन के ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं करते। वो लोग बिलीव करते हैं कि जो भी रिलीजियस राइट्स है, जो भी रिलीजियस रिचुअल्स है, ये सारे चीज़ें अगर वो करेंगे तो ही उनका ट्रीटमेंट हो सकता है। ट्रीटमेंट के लिए वो लोग डायरेक्टली रिलीजियस, रिलीजन के ऊपर अपना आस्था रखते हैं। वो लोग कहते हैं कि हमें अगर ठीक होना है तो भगवान को ही हमें बचाना होगा। उनका जो मेडिसिन का कॉन्सेप्ट है, वो लोग मेडिसिन तो यूज़ करते हैं, लेकिन मेडिसिन को वो लोग डायरेक्टली नहीं कहते कि हम मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं। वो लोग ट्रीटमेंट के लिए प्राइमरी सोर्स यूज़ करते हैं रिलीजियन को। जो मेडिसिन होता है वो सेकेंडरी होता है। वो लोग मेडिसिन यूज़ करते हैं, लेकिन वो लोग ये कहते हैं कि मेडिसिन तभी काम करेगा अगर गॉड हैप्पी हो। अगर गॉड हैप्पी होंगे तभी वो मेडिसिन को काम कराएंगे, अगर गॉड हैप्पी नहीं होंगे तो मेडिसिन कोई भी काम नहीं करेगा। तो उनका मानना है कि जो भगवान होता है वो एक प्रोटेक्टर होता है, जो डिजीज़ के टाइम उनको बचाएगा, जो मेडिसिन्स देगा, और जो मेडिसिन है वो एक सिर्फ एक ज़रिया है भगवान के हेल्प करने का। ये इन, ये लोग मेडिसिन को सिर्फ एक ज़रिया मानते हैं और जो मेनली आपके ऊपर, उनके ऊपर जो काम करेगा, जो उनको ठीक करेगा, वो होता है भगवान। अब देखते हैं Soul and Ghost का concept. Soul and ghost, soul यानी कि आत्मा और घोस्ट यानी कि भूत प्रेत। उनमें सोल और घोस्ट का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा है। वो लोग इसको बहुत ज़्यादा मानते हैं। वो लोग अपनी मौत से बहुत ज़्यादा डरते हैं, इस वजह से वो लोग अपनी डेथ के बारे में कोई बात करते ही नहीं है। वो लोग जब भी अपने आप में बात करते हैं कभी भी डेथ के बारे में बात नहीं करते। क्यों लोग? क्योंकि वो लोग डेथ से बहुत ज़्यादा डरते हैं, मौत से बहुत ज़्यादा डरते हैं।
जो भगवान है, भगवान ही उनको लाइफ देता है और अगर भगवान का इच्छा हो तो वो उनसे अपना लाइफ छीन सकता है और ये लाइफ छीनने के बाद वो भगवान के पास ही वापस चले जाते हैं। उनके हिसाब से जो सोल का कॉन्सेप्ट है, मतलब आत्मा का कॉन्सेप्ट है, हर किसी लिविंग बीइंग में आत्मा नहीं होता है। उनके हिसाब से उनका मानना है कि सिर्फ इंसान, कैटल्स और एलिफेंट में ही सोल होते हैं, इसके अलावा बाकी जो सारे चीज़ें हैं उनमें नॉर्मली सोल नहीं होता है। उनके हिसाब से, नूर के हिसाब से जो घोस्ट्स होते हैं, घोस्ट का मतलब है कोई भी सीरियस डिजीज़। अगर कोई भी सीरियस डिजीज़ होगा तो ही वो लोग कहेंगे कि ये एक घोस्ट है। उनके हिसाब से घोस्ट डायरेक्टली बिलोंग नहीं करता है, घोस्ट किसी भी सीरियस डिजीज़ के फॉर्म में बिलोंग करता है। हम नूर को बाकी सारे ट्राइब्स से अलग करते हैं क्योंकि सारे ट्राइब्स में कुछ ऐसा मानना है कि जो भी डिजीज़ होते हैं वो सारे घोस्ट डायरेक्टली देता है, ऊपर से आता है। लेकिन नूर्स नॉर्मली प्रैक्टिकली चीज़ों को सोचते हैं। वो लोग सोचते हैं कि जो भी घोस्ट होता है वो हमारे नॉर्मली सीरियस डिजीज़ को ही मानते हैं। इसलिए उनके हिसाब से, नूर्स के हिसाब से घोस्ट इतना इम्पोर्टेंट फैक्टर नहीं है, उनके सोसाइटी में घोस्ट इतना इम्पोर्टेंस नहीं रखते हैं, लेकिन इसको टोटली इग्नोर भी नहीं किया जा सकता। अब देखते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ सिन। सिन यानी कि पाप। उन उनमें पाप का कॉन्सेप्ट क्या है, सिन का कॉन्सेप्ट क्या है। उनमें एक वर्ड है, वो लोग नूर्स एक वर्ड यूज करते हैं, वो है रुआल। रुआल यानी कि इंसेटियस रिलेशनशिप, जिसको हम नॉर्मली एफआईआर कहते हैं। उनमें एफआईआर का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा है, यानी कि रुआल का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा है। वो लोग मानते हैं कि जो भी एफआईआर है वो बहुत ही एक ख़राब चीज़ है, वो एक पाप है। अगर कोई भी इंसान पाप करेगा तो उसके उसका सज़ा भगवान देगा। जब भी कोई मिसफॉर्चून होता है, कोई भी चीज़ें, अर्थक्वेक, फ्लड, ये सारे चीज़ें होती है, तो वो लोग मानते हैं कि ये भगवान का शाप ही है, भगवान का एंगर ही है। इसलिए उनमें ये एफआईआर यानी कि सिन का जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा है। उनमें इस इस चीज़ में भी कुछ कैटेगरीज हैं। वो लोग सोचते हैं कि जो भी रिल, जित रिलेशनशिप जितना पास का होगा, सिन का परिणाम यानी कि जो भी पाप होगा, पाप का परिमाण ज़्यादा होगा। अगर कोई दो इंसान, कोई लड़का और लड़की के बीच में अगर एफआईआर हो और वो बहुत दूर दूर रिलेटेड है, उनके में कोई रिलेशन है ही नहीं, तो पाप का परिणाम परिमाण कम कम है, और अगर उनमें करीबी रिश्ता हो तो उसमें पाप का परिमाण बहुत ज़्यादा होगा।
इसलिए उनका जो इंसेटियस रिलेशनशिप है यही वो लोग सोचते हैं कि इस, इसके हिसाब से ही डिग्री ऑफ सिन डिफाइन किया जाता है कि उनमें रिलेशनशिप किस तरीके से का है, जो लोग पाप कर रहे हैं उनमें रिलेशनशिप किस तरीके का है, उसके हिसाब से सिन डिसाइड किया जाता है। वो लोग सोचते हैं कि एक फेयर फाइट में अगर फाइट हो दो इंसानों के बीच, अगर एक को मार दिया जाए तो वो कोई पाप नहीं होता है। इसका मतलब है वो लोग चीज़ों को प्रैक्टिकली समझते हैं और उनके हिसाब से जो भी पाप होता है वो उनका सोसाइटी की तय करता है कि कौन सा चीज़ सही है, कौन सा चीज़ बुरी है। बुरी चीज़ को अगर कोई चीज़ बुरा है तो ही पाप होता है, लेकिन अगर कोई चीज़ फेयरली हो तो उसमें पाप नहीं होता है। अब देखते हैं Concept of Sacrifice. वो लोग सेक्रीफाइस को हर सोसाइटी में ही सेक्रीफाइस को मान्यता दी जाती है। यहाँ पर भी रिलीजन में, Nuer religion में Evans Pritchard ने कहा है कि Nuer religion में भी सेक्रीफाइस का बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट है और ये जो सेक्रीफाइस है यही सबसे ज़्यादा टिपिकल और एक्सप्रेसिव एक्ट है Nuer religion का। Nuer religion में बहुत जो सारी चीज़ें हैं वो इतना ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है। सबसे ज़्यादा जो एक्सप्रेसिव चीज़ है उनके रिलीजियन के बारे में बताता है, उनका रिलीजियन को दिखाता है, वो है उनका सेक्रीफाइस का कॉन्सेप्ट। वो लोग बहुत सारे ओकेशंस पे सेक्रीफाइस करते हैं। ये सेक्रीफाइस दो तरीके के होते हैं, पहला है पर्सनल सेक्रीफाइस और दूसरा है कलेक्टिव सेक्रीफाइस। पर्सनल सेक्रीफाइस यानी कि किसी एक इंसान के लिए या फिर किसी एक फैमिली के लिए अगर कोई सेक्रीफाइस किया जाए तो उसको कहा जाएगा पर्सनल सेक्रीफाइस। और कलेक्टिव सेक्रीफाइस यानी कि पूरी सोसाइटी के भलाई के लिए, किसी एक ग्रुप के भलाई के लिए जो सेक्रीफाइस किए जाएंगे उसको कहा जाएगा कलेक्टिव सेक्रीफाइस। ये सेक्रीफाइस में जो सारे चीज़ों को सेक्रीफाइस किया जाता है वो है ऑक्स, बेरेन, काउ, बुल और गोट। ये सारे चीज़ों को ही सेक्रीफाइस किया जाता है, वो भी किसी रिचुअल के द्वारा। उनमें जो सेक्रीफाइस का कॉन्सेप्ट है इनमें बहुत सारे स्टेजेस हैं। ये जो सेक्रीफाइस है ये एक एक्ट है जहाँ पर लोग बहुत सारे प्रोसेस से होके, स्टेजेस से होके गुजरते हैं। यहाँ पर मेनली चार स्टेजेस है जिससे सेक्रीफाइस गुजरता है। अगर यहाँ पर पहला है प्रे-, प्रेजेंटेशन, फिर है कॉन्सेक्रेशन, फिर इन्वोकेशन और इमोलेशन। प्रेजेंटेशन यानी कि क्या है, यहाँ पर जो भी हेड ऑफ द फैमिली होता है जिसको सेक्रीफाइस करना है, किसी भी चीज़ के लिए अगर सेक्रीफाइस करना है तो वहाँ पर head of the family presentation stage में हेड ऑफ द फैमिली जो भी चीज़ को ऑफर करेगा, पकड़िए वो एक काव को ऑफर करेगा, यानी कि किसी एक गाय को ऑफर करेगा, तो फिर वो एक गाय को ऑफर करेगा भगवान के सामने कि नहीं, मैं आपको ये जो गाय है ये प्रस्तुत करता हूँ आपके सामने। फिर होता है कॉन्सेक्रेशन। यहाँ पर क्या होता है, जो भी चीज़ को सेक्रीफाइस किया जाएगा, जो भी काव है जिसको सेक्रीफाइस किया जाएगा, उसके ऊपर जो भी कैटल डांग है, यानी कि कैटल का जो मल है, उसको, उसका जो एशेस होता है उसको रब किया जाएगा, उसके पीठ के ऊपर रब किया जाएगा। इस फिर होता है इन्वोकेशन। यहाँ पर बताया जाता है कि जो भी सेक्रीफाइस करेगा वो बताता है कि किस वजह से, किस कारण से, किस मैटर के वजह से वो सेक्रीफाइस कर रहा है, उसको कौन सी चीज़ से मुक्ति चाहिए या फिर वो कौन सी चीज़ चाहता है जिसके वजह से वो सेक्रीफाइस कर रहा है। और आखिर में होता है इमोलेशन, जहाँ पर विक्टिम को ऑफर किया जाता है, यानी कि जो काउ है उसको बलि दी जाती है, उसको सेक्रीफाइस किया जाता है भगवान के सामने। इसी तरीके से सेक्रीफाइस का प्रोसेस कंप्लीट होता है। फिर देखते हैं हम प्रीस्ट्स एंड प्रोफेट्स के बारे में। प्रीस्ट्स और प्रोफेट्स जो है Nuer सोसाइटी में, ये दो अलग तरीके का चीज़ है। जब भी नॉर्मली जो सारे चीज़ें हैं, जो सारे पूजाई की जाती है, ये सारे चीज़ें करते हैं प्रीस्ट्स। प्रीस्ट ही, प्रीस्ट की ज़रूरत है, जब भी वो कोई सेक्रीफाइस करेंगे तब कोई प्रीस्ट ही जाकर उनको सेक्रीफाइस करने में हेल्प करेगा। इनमें सबसे बड़ा जो प्रीस्ट है वो है कुंवर। ये एक लियोपार्ड स्किन प्रीस्ट है। ये एक स्ट्रेंज हो, स्ट्रेंजर्स होता है, यानी कि वो लोग उनके सोसाइटी से बिलोंग नहीं करते, ये लोग बाहर से आते हैं, ये प्रीस्ट बाहर किसी जगह से आते हैं। जब भी कोई सेक्रीफाइस किया जाता है, जब भी कोई इंसान पाप करता है, सिन करता है, तो वहाँ पर ऑक्स की सेक्रीफाइस किया जाता है। नॉर्मली तो बहुत सारे चीज़ों को सेक्रीफाइस किया जाता है, लेकिन जब भी कोई पाप करे तो उसको ऑक्स ही सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। और ये जो सेक्रीफाइस है, इस सेक्रीफाइस में हेल्प करता है leopard skin priest. Evans Pritchards ने कहा है कि जो Nuer religion है, यहाँ पर प्रॉफेट का भी, प्रीस्ट्स और प्रॉफेट ये दोनों अलग तरीके से डिफाइन किया जाता है। और प्रॉफेट क्या है? A prophet is a person who is possessed by spirit of the air, यानी कि एक प्रॉफेट वो इंसान होता है जिसके पास भगवान का स्पिरिट हो, मतलब जो भी अल्टीमेट उनका मानना है, जो स्पिरिट ऑफ एयर है, उसका पावर होता है, उसके पास वो एयर का स्पिरिट होता है। Evans Pritchards ने ये दो प्रीस्ट्स और प्रॉफेट जो है इसको डिफरेंशिएट किया था, उनमें कंपैरिजन किया था कि ये दोनों अलग क्यों है, Nuer सोसाइटी में ये, ये दोनों का फंक्शन क्यों अलग है।
पहला है, जो भी प्रीस्ट्स है वो वो लोग ट्रेडिशनली फंक्शनरी है, यानी कि वो लोग उसी सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, मतलब वो पहले से ही है। और जो भी प्रॉफेट्स है ये रिसेंटली डेवलप हुए हैं। नॉर्मली जो प्रीस्ट्स होते हैं वो लोग पूजा अर्चना करते हैं, जो भी चीज़ें करना होता है, और प्रॉफेट्स बहुत सारे लोग होते हैं जो उनको अपने आप में धर्म धर्म समझाते हैं, रिलीजियन के बारे में समझाते हैं, उनको रिलीजियन रिलेटेड चीज़ें समझा समझाते हैं, जिनमें एक्स्ट्रा पावर होता है, जो बहुत सारे चीज़ें जानते हैं, जो ज्ञानी लोग होते हैं, वही प्रॉफेट्स नॉर्मली होते हैं। फिर है the role of priest is mainly at sacrificial function, यानी कि जो भी प्रीस्ट है वो सेक्रीफाइस के समय ही उनका मेनली काम होता है, लेकिन जो भी प्रॉफेट्स है उनका रोल होता है इंटरमीडिएट, यानी कि वो लोग सेक्रीफाइस के वक्त भी उनका काम होता है, उसके पहले भी उनको रिलीजियन के बारे में समझाना, उनको अच्छे बुरे के ज्ञान देना, ये सारे चीज़ें करते हैं प्रॉफेट्स। जो प्रीस्ट्स होते हैं वो लोग ट्रांसमिट होते हैं डिसेंट के द्वारा, यानी कि उनके पूर्वज अगर प्रीस्ट होंगे तभी वो प्रीस्ट बन सकेंगे। लेकिन जो भी प्रॉफेट्स हैं वो लोग इस तरीके से नहीं बनते, उनमें कुछ करिश्मेटिक क्वालिटी होना चाहिए, यानी कि उनमें ऐसा कुछ स्पेशल क्वालिटी होने चाहिए जिसके वजह से वो प्रॉफेट्स बन सके। उनमें इंस्पायर करने के लिए उनमें खुद में कुछ ऐसा पावर होना होना चाहिए जो दूसरों को इंस्पायर कर सके। इसलिए जो Nuer religion है यहाँ पर प्रीस्ट और प्रॉफेट ये दोनों अलग चीज़ें हैं और इनको डिफरेंशिएट किया जाता है नूर के नज़रिए से। नूर्स इन दोनों में डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि कौन कौन सा काम करेगा। यहाँ पर मैंने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स थे, इनको सिंपल में आसानी से समझाने की कोशिश की है। यहाँ पर एग्ज़ाम में अलग-अलग क्वेश्चंस आ सकते हैं, जैसे सेक्रीफाइस के रिलेटेड क्वेश्चन या फिर सोल के related question, priest and prophets के रिलेटेड क्वेश्चन। आप लोगों को क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ना होगा, फिर आंसर करना होगा। अगर ऐसा किया तभी आपका आंसर जायज़ होगा। और आपको Evans Pritchard के बारे में जो पहले डिस्क्रिप्शन दिया गया है, थोड़ा बहुत उनका क्या बुक है, ये सारी चीज़ें भी याद रखनी होगी, तो आपको मार्क्स बहुत अच्छा मिलेगा। अगर आज का क्लास अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।